हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे चल रही है पढ़ाई? तो शुरू करते हैं अगला लेक्चर। इसमें हम लोग बेसिकली जो भी हमने लास्ट क्लास में पढ़ा है या उसके पहले पढ़ा है उस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। तो हमें सबसे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है सॉल्व द Inequality. अब हमारे पास एक Inequality है। बेसिकली सॉल्व का मतलब ये होता है कि हमें x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब जब x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो Inequality सॉल्व करने आना चाहिए। Inequality सॉल्व करने के लिए मैंने सिखाया हुआ है, लेकिन सर आपने तो सिखाया था कि हमेशा एक तरफ हर चीज़ें होती थी और इधर greater than equal to zero होता था, एक साइड तो कुछ होता ही नहीं था, यहाँ पे तो कुछ और ही आ गया सर। नहीं, बेसिकली कुछ और आया नहीं है, लिखने का तरीका बस उन्होंने चेंज कर दिया। तुम्हें सबसे पहले वही काम करना है, तो तुम्हें क्या करना है, उसको उसी फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है जिस तरीके से मैंने सिखाया है। अभी तुम सोचो, शुरुआत में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में मैंने लिखाया था किस तरीके से दोनों साइड ऐड कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, सारी चीज़ें। इसको सॉल्व करने के लिए you will say four x plus three तो है सर, मैं क्या करता हूँ सिक्स एक्स को एल एच एस में ले आता हूँ, सेवन को भी एल एच एस में ले आता हूँ, लेस देन जीरो बोल देता हूँ। ये तो चलेगा ना, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये डायरेक्टली मैंने नहीं किया, मैंने एक्चुअल में किया क्या, दोनों side minus six x add किया, दोनों साइड माइनस सेवन ऐड किया, ठीक है। एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन दोनों साइड Inequality के कभी भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो अब मुझे यहां से दिख रहा है कि four x minus six x is what, minus two x, okay. Three minus seven is what, minus four, less than zero. अच्छा अब मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि इस दोनों में कुछ तो कॉमन है, माइनस टू, ब्रैकेट के अंदर क्या आ जाएगा, x plus two less than zero. Okay, ये वाला चीज आ चुका है। अभी सर यहाँ पे एक लोचा है, क्या, माइनस टू है, माइनस टू नहीं होता तो कोई प्रॉब्लम होता ही नहीं। अब माइनस टू को सॉल्व करने के लिए क्या करें सर, दोनों साइड माइनस टू से डिवाइड कर दो। माइनस टू से डिवाइड कर सकते हैं, आराम से कर सकते हैं। क्या मुझे माइनस टू का साइन पता है? Obviously minus two minus two बोल रहे हो तो वो तो नेगेटिव है। अच्छा, नेगेटिव नंबर से दोनों साइड अगर डिवाइड करते हैं तो क्या होता है, साइन चेंज हो जाता है सर Inequality का। This means अगर मैं माइनस टू से डिवाइड करूं तो ये x plus two greater than zero बन जाएगा सर। इसको ऐसे एनालाइज करो या फिर तुम ऐसे सोचो कि एक नेगेटिव नंबर इंटू दूसरा ऐसा क्या होगा जो ओवरऑल नेगेटिव आ जाए। एक negative number into overall positive या नेगेटिव लूंगा जो प्रोडक्ट नेगेटिव आ जाए, तो ऑब्वियसली नेगेटिव लोगे तो नेगेटिव इंटू नेगेटिव पॉजिटिव हो जाता है, इसीलिए मुझे क्या लेना पड़ेगा, positive. So x plus two greater than zero होना चाहिए। Now x plus two greater than zero होना चाहिए तो x greater than minus two होना चाहिए। या तो डायरेक्टली ऐसे आंसर लिख दो या फिर जो मैंने सिखाया है ब्रैकेट के फॉर्म में x belongs to minus two से हमेशा बड़ा, मतलब माइनस टू को लेना है क्या, नहीं, तो माइनस टू को एक्सक्लूड किया, कहाँ तक जाएंगे, इन्फिनिटी तक। ये हमारा आंसर। ठीक है, बहुत ही प्यारा सा सिंपल सा इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास सॉल्व दिस। इसमें भी दोनों साइड है, क्या करेंगे? सबसे पहला स्टेप, क्या मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकता हूं सर? मतलब मैं ये बोल रहा हूं, क्या मैं ऐसे लिख दूं, ये तो चलो five minus two x divide by three लिखा हुआ है, लेस देन और इक्वल टू। अभी मैं कुछ छेड़खानी नहीं कर रहा हूं, मैं बस यहाँ पे एलसीएम ले रहा हूं, तो x minus six into five thirty divide by six. इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, ये वाला स्टेप तो हमेशा कर सकते हैं सर। तुम ऐसे सोच लो या फिर सबको एक साइड में ले जाके फिर एलसीएम लो, बात एक ही है। ठीक है, अभी बताओ क्या मैं इस थ्री को सिक्स से कट कर सकता हूँ, इंटू टू कर सकता हूँ क्या? बेसिकली हुआ क्या, मैंने क्या किया इसको करने के लिए मैथमेटिकली मैंने क्या किया होगा, मैंने थ्री से दोनों साइड मल्टीप्लाई किया होगा। क्या थ्री से मल्टीप्लाई करने से साइन चेंज होगा? नहीं होगा, इसलिए मैं डायरेक्टली कट कर सकता हूँ। बेसिकली मैंने अगर थ्री से मल्टीप्लाई किया दोनों साइड तो देखो यही आ जाएगा ना, थ्री से थ्री कट जाएगा, थ्री से सिक्स इंटू टू बचे गया five minus two x less than और equal to x minus thirty by two. अच्छा, मैं क्या टू से क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकता हूँ? क्रॉस मल्टीप्लाई करने का मतलब क्या है, दोनों साइड क्या मैं टू से मल्टीप्लाई कर सकता हूँ? हाँ कर सकता हूँ। Two into five minus two x less than equal to x minus thirty. Sign change होगा ही नहीं, क्यों? क्योंकि भाई two is a positive number. ये आ गया two into five ten minus two into two four x less than और equal to x minus thirty. मैं क्या करूँगा, सबको एल एच एस में लाऊंगा, क्या आ जाएगा ten minus four x minus x plus thirty less than और इक्वल टू जीरो। अल्टीमेटली मुझे क्या करना है, समथिंग एक तरफ लेस देन और इक्वल टू जीरो एक तरफ। ठीक है, तो अल्टीमेटली मेरे पास आया क्या, ten plus thirty forty, four x minus x minus five x less than और इक्वल टू जीरो। और I can say forty में से फाइव कॉमन ले लें, eight minus x less than equal to zero. इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ x minus eight greater than equal to zero, x minus eight greater than equal to zero, है ना, क्योंकि इन दोनों का प्रोडक्ट मुझे नेगेटिव चाहिए, तो ये पॉजिटिव है तो इसको नेगेटिव होना ही पड़ेगा। X minus eight sorry negative चाहिए तो इसको नेगेटिव होना ही पड़ेगा, पॉजिटिव होना, क्या लिख रहा हूँ सॉरी यार, यहाँ पे मैं फाइव से डिवाइड करूँगा तो eight minus x less than और इक्वल टू जीरो आएगा, और we can say that x minus eight greater than equal to zero आएगा। मैंने माइनस साइन से दोनों साइड मल्टीप्लाई कर दिया, और we can say that x greater than equal to eight आएगा। हमारा आंसर हो जाएगा x belongs to eight close से इन्फिनिटी। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन में बोला गया सॉल्व दिस। अब इसको सॉल्व करना है बेसिकली। क्या मैं दोनों साइड पहले क्या करता हूँ, फोर से एलसीएम ले लेता हूँ ताकि इस वन का काम खत्म हो जाए। देखो जैसे मैं फोर से एलसीएम लूँगा, three x minus four by two greater than और equal to x plus one minus four by four हो जाएगा। इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं क्या करूँगा, दोनों साइड डायरेक्टली फोर से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, साइन चेंज तो होगा नहीं, four is a positive number. Four से मल्टीप्लाई करोगे दोनों साइड तो दिख रहा होगा कि यहाँ तो कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ से टू बच जाएगा, and two into three x six x, two into four minus eight greater than और equal to x one minus four minus three. अब क्या करूँगा, सबको एक साइड लाऊंगा, six x minus eight minus x plus three greater than और इक्वल टू जीरो। यहाँ से मेरे पास क्या आया देखो, six x minus x five x minus eight plus three minus five greater than equal to zero. Five common आ रहा है, x minus one greater than equal to zero. क्या करूँगा मैं, फाइव से डिवाइड कर दूंगा। जब फाइव से डिवाइड करूँगा आएगा ये greater than equal to zero, और we can say that x is greater than equal to one, या फिर final answer is x belongs to one से इन्फिनिटी। सिंपल है, बहुत ही आसानी से सॉल्व होते जा रहे हैं क्वेश्चंस। Linear Inequality है, एक ही एक्स निकालना है तो कोई टेंशन हो ही नहीं रहा है। Okay, now you can see, क्या मैं थ्री और फाइव को क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकता हूँ, मतलब थ्री को इधर और फाइव को इधर ला सकता हूँ क्या? सोचो, ऐसे ला सकते हैं। कैसे कैसे? मैं दोनों साइड बेसिकली थ्री और फाइव के एलसीएम डेट इज फिफ्टीन से मल्टीप्लाई कर दूंगा। फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करूंगा तो साइन में कोई चेंज आएगा क्या? नहीं आएगा। मैंने क्या किया, दोनों साइड फिफ्टीन से मल्टीप्लाई कर दिया। बेसिकली ये दिखाने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी मैं दिखा रहा हूँ। Five into three, three into five, वही मैंने बोला था कि फाइव डायरेक्टली यहाँ ले आओ, थ्री डायरेक्टली वहाँ लेके चला जाओ, ठीक है। ओके, थ्री और एक थ्री ऑलरेडी है, nine x minus two less than equal to five into five twenty five two minus x. अभी देखना, this is nine into x minus eighteen less than equal to fifty into two twenty five into two fifty minus twenty five x. सबको एक साइड ले जाएंगे, nine x plus twenty five x minus eighteen minus fifty less than और इक्वल टू जीरो। यहाँ से आ गया thirty four x minus Sixty eight less than equal to zero, और we can say that thirty four common ले लो, x minus two less than equal to zero, thirty four से डिवाइड कर दो, x minus two less than equal to zero, x less than equal to two. Final answer कितना आ गया, x belongs to minus infinity से टू, टू को इंक्लूड कर लेना है, ठीक है, टू को इंक्लूड कर लेना है, बस सिंपल है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से, इस Inequality को मुझे सॉल्व करना है। देखो ध्यान से, x by four, five x minus two by three minus seven x minus three by five. क्या करते हैं, सबको या तो एक साइड पहले ही लेके चले आओ या फिर क्या कर सकते हो, L C M L C M ले लो पहले। X by four less than, यहाँ पे जब एलसीएम लोगे आएगा फिफ्टीन, थ्री इंटू फाइव, तो five into five x minus two minus के साथ five into three, three into seven x minus three. पहले इस साइड को सिंप्लीफाई पहले ही कर लेते हैं। Five into five twenty five x minus ten minus twenty one x minus minus plus nine divided by fifteen. देखो ये कितना आ रहा है, x by four less than twenty five minus twenty one is four x minus ten plus nine is minus one divide by fifteen. क्या मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकता हूँ? अब कोई मत बोलना नो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, फिफ्टीन और फोर है तो, क्योंकि पॉजिटिव नंबर से, नेगेटिव होते तो साइन चेंज करना पड़ता। तो fifteen into x is fifteen x less than four into four sixteen x minus four. ये अल्टीमेटली कितना आ गया, इस फोर को उधर ले जा रहा हूँ मैं, इस को इधर ले आ रहा हूँ, तो this is four greater than sixteen x minus fifteen x, तो this is four, ये x, x is greater than four, x is greater than four, x is greater than four, simple, ठीक है। मतलब ये सारे क्वेश्चन तो और भी इजी है जो मैंने करवाए थे ऑलरेडी, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करना है, डायरेक्टली पहले मल्टीप्लाई कर दो भाई, three into one three x less than two x plus eight, सबको एक साइड ले आओ, three minus three x minus two x minus eight less than zero, यहाँ से आ गया minus five x minus five less than zero, minus five दोनों में कॉमन आ गया x plus one less than zero, यहाँ से माइनस फाइव डिवाइड करोगे तो x plus one greater than zero, x greater than minus one, x belongs to minus one से इन्फिनिटी, ठीक है, ओके। हाँ, अब इस क्वेश्चन को देखो ध्यान से, इसमें दोनों साइड इक्वल Inequality है, मतलब अपना ये वाला चीज़ एट से छोटा भी है और ये वाला चीज़ माइनस फाइव से बड़ा भी है। इस टाइप के Inequality को कैसे सॉल्व करेंगे?
तो बेसिकली हम लोग क्या कर सकते हैं, सोचो, कॉमन सेंस लगाएंगे। क्या दो एक पॉजिटिव नंबर है? हाँ। क्या मैं दोनों साइड दो से मल्टीप्लाई कर सकता हूँ? ओवरऑल इक्वालिटी में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, कर दिया। तो this is minus ten less than five minus three x less than eight into two sixteen. अभी मैं क्या पूरे इनइक्वालिटी में माइनस फाइव कर सकता हूँ क्या? हाँ, minus ten minus five less than equal to five minus three x minus five less than equal to sixteen minus five. ऐसा क्यों सोच रहे हैं, मैं धीरे धीरे बताऊंगा। मुझे फाइनली x की वैल्यू चाहिए, तो मैं किसी भी तरीके से यहाँ x जनरेट करना चाह रहा हूँ, ठीक है। अपने आप मुझे आ जाएगा x belongs to this से दिस। तो यहाँ आ गया minus fifteen less than equal to minus three x less than equal to eleven. क्या मैं माइनस थ्री से डिवाइड कर सकता हूँ? हाँ, लेकिन कंडीशन ये होगा कि साइन चेंज करना होगा, क्योंकि माइनस थ्री एक नेगेटिव है। तो x, ये साइन ऐसा, ये साइन ऐसा, eleven by three with negative sign, इधर fifteen by three with negative sign, तो फाइव बचेगा। तो x हमारा आ गया greater than eleven by three and less than five, simple. ये तो एक तरीका था। दूसरा तरीका क्या होता? दूसरा तरीका ये होता कि पहले इस इनइक्वालिटी को सॉल्व कर लो, मतलब पहले ये वाली चीज़ को सॉल्व कर लो, that is five minus three x by two less than equal to eight, यहाँ से आ जाएगा five minus three x less than equal to sixteen, यहाँ से आ जाएगा minus three x less than equal to eleven, और माइनस थ्री से डिवाइड करो तो x greater than equal to minus eleven by three. एक ये सॉल्व कर लिया, दूसरा क्या सॉल्व कर लो, दूसरा ये सॉल्व कर लो, इसको अलग से सॉल्व कर लिया, कैसे सॉल्व किया देख लो। Minus five greater than equal to five minus three x by two, दो से मल्टीप्लाई किया minus ten less than equal to five minus three x, यहाँ से I can say three x less than equal to fifteen, x less than equal to five. अच्छा, यहाँ से आया एक्स फाइव, फाइव से छोटा, यहाँ से आया एक्स इससे बड़ा। ऑब्वियसली दोनों सेटिस्फाई करना चाहिए। दिस मीन्स ये वाली इनइक्वालिटी भी होल्ड करनी चाहिए, ये वाली इनइक्वालिटी भी होल्ड करनी चाहिए, दोनों होल्ड करनी चाहिए, मतलब this as well as this and बीच में, मतलब दोनों का इंटरसेक्शन। मतलब ये बोल रहा है माइनस इलेवन बाई थ्री से बड़ा, आगे ये बोल रहा है पाँच से पीछे, पाँच के पीछे जितने नंबर सबको लो, ये बोल रहा है माइनस इलेवन बाई थ्री के आगे जितने नंबर सबको लो। तो बेसिकली दोनों में से दोनों सेटिस्फाई करना चाहिए, और वो सिर्फ इसी रीजन में है, इसी रीजन में दोनों के दोनों सेटिस्फाई कर रहे हैं। इसके अलावा इधर जाओगे तो ये सेटिस्फाई कर रहा है लेकिन ये नहीं, इधर जाओगे तो ये कर रहा है लेकिन ये नहीं, तो इसलिए इसी रीजन को आंसर बोलेंगे, that is पाँच से छोटा माइनस इलेवन बाई थ्री से बड़ा, सेम आंसर, ठीक है। तो दोनों अप्रोच एक ही है। चलो इसको भी देख लो फिर से, ये है माइनस फाइव। फिर से मैं क्या कर सकता हूँ, या तो दोनों को अलग अलग सॉल्व करो या फिर डायरेक्टली इजी दिख रहा है कि अगर तुम x को डायरेक्टली कैलकुलेट कर पा रहे हो तो दोनों को अलग अलग सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले इस फोर को हटा सकते हैं, सब में माइनस फोर ऐड करके। जब माइनस फोर ऐड करोगे तो ये माइनस सिक्सटीन आ जाएगा, इधर minus three x by minus five बचेगा, इधर बचेगा माइनस टू, माइनस माइनस तो कट गया, फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, minus eighty greater than three x greater than three x less than equal to minus ten, three से डिवाइड कर दो, x less than equal to minus ten by three less than equal to minus eighty by three, मतलब x इसके बीच में, that is x belongs to minus eighty by three से लेकर के माइनस टेन बाई थ्री दोनों तरफ नहीं, एक तरफ ओपन एक तरफ क्लोज, ठीक है, सिंपल क्वेश्चन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें भी सेम काम, पहले फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया तो three into x minus two बचा, इधर जीरो आ गया, इधर माइनस सेवेंटी फाइव आ गया, थ्री से डिवाइड कर दिया तो एक्स माइनस टू बचा, इधर जीरो, इधर माइनस ट्वेंटी फाइव, फिर टू को ऐड कर दिया तो इधर टू आ गया और इधर माइनस ट्वेंटी थ्री आ गया, डायरेक्टली आंसर आ गया, दिख रहा है, ठीक है। चलो तो ये जो भी क्वेश्चंस हमने करे ये सारे के सारे थे Linear Inequalities बेसिक कॉन्सेप्ट पे बेस्ड, ठीक है। अभी देखो अगर कुछ और क्वेश्चंस करना चाहें हमने जो भी पढ़ा हुआ है उसके बेसिस पे, तो ऐसे सोचो एक क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ, x plus one into x minus seven into x minus three divided by x plus five into x minus four, इस पे पावर नाइन्टी नाइन, इस पे पावर ट्वेंटी, इस पे पावर ट्वेंटी ट्वेंटी, इस पे पावर नाइनटीन नाइन्टी फाइव, इस पे पावर सेवेंटी वन, ठीक है, and less than equal to zero. इसको सॉल्व करके दिखाओ। क्वेश्चन ये है, इसको सॉल्व करके दिखाना है। तो तुम बेसिकली क्या करने वाले हो, तुम बोलोगे सारे सर क्रिटिकल पॉइंट्स को प्लॉट कर दो। क्रिटिकल पॉइंट्स क्या क्या हैं, माइनस फाइव सबसे इधर, उसके बाद माइनस वन इसका वाला, three four seven, three four seven, इतने क्रिटिकल पॉइंट्स हैं। नेक्स्ट स्टेप क्या करना होता है, नेक्स्ट स्टेप ये करना होता है कि जिस पे भी इवन पावर है उस पर स्टार मार्क कर दो sir, even power, even power और कहीं नहीं, मतलब थ्री और सेवन पे स्टार मार्क कर दो, मतलब यहाँ पे साइन चेंज नहीं होगा। अब क्या करो, सर एक्सट्रीम राइट में प्लस दे दो और अल्टरनेट प्लस माइनस करो, एक्सेप्ट जहाँ पे स्टार दिया है। यहाँ से प्लस से प्लस ही रह जाएगा क्योंकि सेवन पे स्टार है, फोर पे कोई स्टार नहीं है तो प्लस से माइनस, माइनस से माइनस ही रह जाएगा, माइनस से प्लस, प्लस से फिर माइनस। अल्टीमेटली मुझे क्या चाहिए सर, ये कब नेगेटिव हो रहा है, ठीक है, नेगेटिव हो रहा है तो x belongs to minus infinity से माइनस फाइव तक। क्या माइनस फाइव को ले सकते हैं? इक्वालिटी तो है लेकिन माइनस फाइव पे डेनोमिनेटर जीरो हो रहा है, इसलिए माइनस फाइव को नहीं लिया। यूनियन माइनस वन को ले सकते हैं क्या? माइनस वन को ले सकते हैं क्या? हाँ, माइनस वन पे ऊपर वाला जीरो हो रहा है जो कि चलेगा, डेट इज माइनस वन को ले लिया। कहाँ तक? थ्री, थ्री को ले सकते हैं क्या? हाँ, थ्री को ले सकते हैं, इसलिए मैं डायरेक्टली फोर तक जा सकता हूँ। क्या फोर को ले सकते हैं? नहीं, इसलिए फोर को ओपन कर दिया। यूनियन आगे कुछ है ही नहीं, यही आंसर। क्या सेवन को ले सकते हैं? सेवन को, हाँ, तो यूनियन सेवन अकेला, ये आंसर हो जाएगा तुम्हारे इनइक्वालिटी का, ठीक है। इसके बाद जो क्वाड्रेटिक Inequality आता है जिसमें क्वाड्रेटिक इक्वेशंस इन्वॉल्व हो, अभी मैंने जहाँ भी इन्वॉल्व किया है वो सारे के सारे Linear Equations है ना, जो भी क्वेश्चंस हमने करे वो सारे के सारे Linear Equations है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन जहाँ पे इन्वॉल्व होंगे वो सारे Inequality हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन चैप्टर में करने वाले हैं। जब क्वाड्रेटिक इक्वेशन के बारे में हमें आइडिया हो जाएगा पूरी तरह कि किस तरीके से क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक्चुअल में होता क्या है, क्या उसका डिस्क्रिमिनेंट होता है, किस तरीके से रूट्स कैलकुलेट करते हैं, किस तरीके से प्रॉपर फैक्टराइजेशन करते हैं, कब क्वाड्रेटिक इक्वेशन फैक्टराइज हो पाएगा कब नहीं हो पाएगा, ये सारी बातें अगर पढ़ लेंगे तब जाके हम लोग क्या करेंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन वाला Inequality पढ़ लेंगे। अभी तो रहने दिया। अगले लेक्चर में फिर क्या करने वाले हैं हम लोग, अगले लेक्चर में मॉडुलस Inequality पढ़ेंगे और लॉगरिदम के बारे में हमने सीख लिया है, इसीलिए लॉगरिदमिक Inequality भी कर लेंगे। तो एक ही लेक्चर में हम लोग क्या करने वाले हैं, दोनों के दोनों modulus as well as logarithmic inequality. और कब आएगा ये वीडियो? फ्राइडे को। चलो, अगर सब्सक्राइब नहीं किए हो चैनल को तो सब्सक्राइब कर दो, जो भी तुम्हारे रिलेटिव है, तुम्हारे फ्रेंड्स है, सबको शेयर कर दो वीडियो। चलो, ऑल द बेस्ट।